राम राम मेरे किसान भाइयों, विकास शर्मा का भारत के सभी किसान भाइयों को राम राम। मेरे किसान भाइयों, आप देख रहे हो farming hindi advice channel और इस चैनल के माध्यम से आज मैं आप लोगों को एक ऐसे खेती के महारथी से मुलाकात कराने जा रहा हूँ जो राजनीति से लगाकर खेती बाड़ी से लगाकर बहुत ही बड़ी उपलब्धि उन्होंने प्राप्त करी है। इसी तौर पे हमारे सामने है मोहन डागर जी। मोहन डागर जी वर्तमान के अंदर रा, राजस्थान के अंदर जयपुर जिले के अंदर उप जिला प्रमुख के पद पर है और ताजुब मैं ये करता हूँ कि उप जिला प्रमुख होते हुए भी खेती और बागवानी के अंदर इनका बहुत ही बड़ा योगदान है और रुझान भी है और हज़ारों किसानों को ये ऑर्गेनिक फार्मिंग करने की संदेश भी दे देते देते हैं। इसी तौर पे इनका ये फार्म हाउस है जो देख रहे हो आप, तो इस फार्म हाउस में ये जो सामने देख रहे हो इनका एक पॉन्ड है, बहुत शानदार पॉन्ड बना रखा है इन्होंने। और पॉन्ड के आगे देखोगे तो एक ग्रीन हाउस है और साग सब्जी से लगाकर बागवानी तक इनका बहुत अच्छा रुझान है और ऑर्गेनिक फार्मिंग भी करते हैं। और इनका मानना यह है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग के अंदर ही किसान का भविष्य है। इसी तौर पे मोहन डागर जी से मुलाकात करेंगे कि उप जिला प्रमुख होते हुए भी ये खेती और बागवानी पे क्यों निर्भर है। तो भारत के सभी किसान भाइयों को अपना परिचय दीजिए सबसे पहले डागर साहब।
राम राम किसान भाइयों, मेरा नाम मोहन डागर है और मैं जयपुर ग्रामीण के आमेर तहसील के ग्राम खोराबीसल का रहने वाला हूँ। और मैंने यहाँ ग्रामीण परिवार में जन्म लेके स्कूली शिक्षा सरकारी स्कूल से प्राप्त की, उसके बाद में ग्रेजुएशन करके और मैं खेती करते हुए साथ में खेती के व्यवसाय से भी जुड़ा हुआ हूँ। साथ ही एक राजनीति में भी एक बदलाव लाने की मंशा लेके मैं राजनीति के क्षेत्र में भी काम कर रहा हूँ। मैं 2005 में पंचायत समिति सदस्य रहा। 2010 में युवक कांग्रेस का जो निर्वाचन प्रणाली थी राहुल गांधी की, उसके अनुसार युवक कांग्रेस का जयपुर ग्रामीण का अध्यक्ष बना और 2015 में मैं जिला परिषद में सदस्य चुनकर निर्वाचित हुआ, नेता प्रतिपक्ष बना, राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी में सचिव बना और लगातार किसानों के जनहित के मुद्दे मैंने जिला प्रशासन, जिला परिषद में उठाए। और मेरी ये मंशा है कि ग्रामीण क्षेत्र में शिक्षा, चिकित्सा, स्वास्थ्य के साथ साथ में चहुमुखी विकास हो। मैं आज देख रहा हूँ कि किसान धीरे धीरे खेती छोड़ता जा रहा है और वो क्यों छोड़ता जा रहा है कि लागत ज़्यादा आती है और प्रॉफिट कम आता है। आज किसान का बेटा खेती का परिचय नहीं देता। अगर उससे पूछा जाता है कि आप क्या करते हो तो एक भी आपको नौजवान युवा ऐसा नहीं मिलेगा जो ये कहेगा गर्व से कि मैं किसान का बेटा हूँ और खेती करता हूँ। वो कहेगा मैं नौकरी करता हूँ, मैं तैयारी कर रहा हूँ, मैं फलानी कंपनी में सर्विस करता हूँ, मैं फलाने ऑफिस में काम करता हूँ। लेकिन अगर कोई किसान के घर में जन्म लेकर ये जब तक ये नहीं कहेगा गर्व से कि मैं किसान हूँ और मैं खेती करता हूँ, मैं ये चाहता हूँ कि जो किसान का बेटा है वो खेती करे और आत्मनिर्भर बने, लोगों को आत्मनिर्भर बनाए और गर्व से कहे कि मैं किसान हूँ।
अच्छा डागर साहब, मैं ये कहना चाहूँगा कि आप ज़िले के उप जिला प्रमुख हो तो आपको खेती करने की क्या आवश्यकता है कि आपकी तो सरकार है, आपका अच्छा बड़ा पद भी है।
ऐसा है, पद से कोई आदमी बड़ा नहीं बनता है। मैंने किसान के घर में जन्म लिया है। खेती मेरा पहला धर्म बनता है, कार्य बनता है। मेरे माता पिता भी खेती से जुड़े हुए हैं और मुझे बड़ा सुकून मिलता है कि मैं सुबह साढ़े पाँच छः बजे यहाँ खेत में होता हूँ और मैं पूरे खेत की मॉनिटरिंग करता हूँ और मैं देखता हूँ कि मेरी फसल कैसी है और सही तरीके से मेरी फसल में कोई बीमारी तो नहीं है और मेरी फसल स्वस्थ है कि नहीं। मेरे खेत को पूरे को चेक करता हूँ, देखता हूँ रोज़ाना। किसान भाइयों से सुबह सुबह राम राम करता हूँ, लोगों से मिलता हूँ और उनके हालचाल जानता हूँ। इसके बहाने मेरा लोगों से जनसंपर्क भी हो जाता है।
और लोग अपनी समस्या लेकर आपके पास आते भी है।
मैं सुबह ही लोगों को समय दे देता हूँ, सात बजे से मैं किसानों से मिलना चालू कर देता हूँ, ग्रामवासियों से, और लगातार मैं उनसे दो तीन घंटे उनकी बात सुनता हूँ, उनके चिट्ठी कागज़ पत्र है वो लेता हूँ, उनकी कोई समस्याएं हैं वो सुनता हूँ और फिर दिन भर मैं उनका समस्याओं का निराकरण कराने का प्रयास करता हूँ।
अच्छा डागर साहब, मेरे को ये भी बताइए कि आपके फार्म हाउस पे ट्यूबवेल है, ट्यूबवेल के अंदर पानी की व्यवस्था पूरी है, परंतु आप जो ये सामने जो पौंड बना रखे हो, ये पौंड क्यों बना रखे हो? पानी तो आपके पास ऑलरेडी है, तो ये पौंड क्यों बना रखे हो आप?
मेरे यहाँ मेरे फार्म पे दो बोरिंग है, लेकिन मुझे पता है कि बरसात का पानी पानी कितना महत्वपूर्ण है। भूजल स्तर नीचे जाता जा रहा है, पानी है नहीं और धीरे धीरे पानी पूरे देश में कम हो रहा है। देश और दुनिया में जितना पानी है उसका तीन परसेंट पानी है और तीन में से एक परसेंट पानी पीने योग्य कल कारखाने यह है।
हम्म
धीरे धीरे लोग आज पानी का दोहन कर रहे हैं।
हम्म
सब कुछ मिलेगा लेकिन एक दिन ऐसा आएगा कि पीने का पानी नहीं मिलेगा। तो मैंने शुरुआत इसी से की है कि जो बरसात का पानी आता है उसको मैं फार्म पॉन्ड में इकट्ठा करता हूँ और मेरे यहाँ भी काम में लेता हूँ और मैं मेरे पड़ोसी किसान है उनके भी अगर खेती के लिए पानी की कमी आती है तो मैं उनको भी पानी देता हूँ।
ठीक बात। हम्म।
और मैं पानी की महत्ता को समझता हूँ। मैंने किताबों में पढ़ा है, मैंने लोगों से सुना है कि पानी को बचाना है, एक एक बूंद को बचाना है।
बहुत अच्छी आपकी सोच है डागर साहब। अच्छा, आपने ये ग्रीन हाउस बना रखा है, तो ग्रीन हाउस की महत्व भी बता दीजिए। ग्रीन हाउस के अंदर आप कितना प्रॉफिट लेते हो और कौन कौन सी फ़ार्मिंग करते हो आप?
ऐसा है साहब, जो लघु सीमांत किसान है और ग्रीन हाउस की एक बहुत अच्छी महत्वता है, उपयोगिता है।
हाँ।
मैं देखता हूँ कि हमारे जयपुर ज़िले में पास में एक बसेड़ी गांव है जिसको मैं मिनी इजराइल कहता हूँ।
हाँ। बिल्कुल।
वहाँ के किसानों ने बहुत तरक्की की है।
हाँ हाँ।
मैं ऐसे बहुत सारे किसानों को जानता हूँ जो लघु किसान हैं लेकिन उनकी आमदनी अच्छी है।
हाँ।
वो टेक्निकल खेती करते हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं।
मतलब आपका कहने का मतलब है छोटे किसान है, परंतु ग्रीन हाउस के ऊपर या पोली हाउस के ऊपर वो चल रहे हैं,
हाँ, वो बहुत अच्छी आमदनी की है। एक एक किसान ने दस दस बारह बारह लाख रुपए कमाए हैं ग्रीन हाउस से, पॉली हाउस से और अपनी टेक्निकली आधुनिक खेती से। आज ऑर्गेनिक खेती की तरफ़ रुझान बढ़ रहा है।
ये दस दस बारह बारह लाख रुपए कमाए हैं तो एक साल के हैं कि या ए, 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 एक फ़सल के हैं?
अगर अच्छे भाव में होते हैं तो फ़सल में भी हो जाते हैं और भाव थोड़े कम होते हैं तो साल भर में भी उनकी आमदनी आ जाती है।
अच्छा अच्छा। तो ये जो आप ग्रीन हाउस लगाए इसके अंदर आप कौन कौन सी फ़ार्मिंग करते हो?
मैं इसमें खीरा भी लेता हूँ, मैं इसमें दूसरी फ़सलें भी लेता हूँ, कुकरविट्स के साथ साथ में दूसरी वेजिटेबल्स भी मैं लेता हूँ, इसमें अर्ली क्रॉप्स लेता हूँ मैं अलग अलग क्रॉप्स लेता हूँ।
अच्छा अच्छा। अलग अलग प्रकार की जो जितनी भी सब्ज़ियाँ होती है वो ले लेते हो मौसमी सब्ज़ियाँ।
ले, लेता हूँ, बिल्कुल लेता हूँ।
अच्छा तो सबसे पहले किसान भाइयों को आपकी नॉलेज भी पता होनी चाहिए आपको कितना नॉलेज है। तो ये टमाटर लगा रखे हैं आप तो इधर आते हैं।
हम्म। जी।
तो तो इनकी ये टमाटर की जो वेराइटी आपने जो लगा रखी है कौन सी वेराइटी लगा रखी है और क्या भाव से आप टमाटर बेच रहे हो? नवंबर का महीना चल रहा है और नवंबर के अंदर टमाटर के भाव पचास से नवंबर 2021 चल रही है। तो टमाटर के भाव चल रहे हैं क्या भाव चल रहे हैं टमाटर? पचास साठ रुपये किलो चल रहे हैं।
मेरे साहब टमाटर दिल्ली गए हैं और अभी मेरा टमाटर चौंसठ रुपए किलो जा रहा है।
चौंसठ रुपये किलो। तो ये टमाटर कितना एकड़ में आपके?
हाँ। मेरे यहाँ ये टमाटर लगभग दस बीघा ज़मीन में है, दस बीघा कच्ची ज़मीन में।
तो कितना एकड़ हो गया?
ये टमाटर मेरा दो हेक्टेयर से ज़्यादा हो गया।
दो एकड़। तो इसकी अगर आमदनी देखते हैं तो इस भाव के अंदर कितनी आमदनी हो जाएगी आपकी?
देखो साहब, आमदनी तो अभी चालू हुई है, लेकिन अगर भाव सही सही रह गया तो ऐसी बात नहीं, दस पंद्रह लाख के टमाटर होंगे।
हाँ हाँ। आराम से हो जाएँगे।
जी।
तो मेरे किसान भाइयों देखा आपने मोहन डागर जी को। जिला उप जिला प्रमुख होते हुए भी एक सशक्त एक फार्मर है, एक टैलेंटेड फार्मर है और मेहनती आदमी है, कोई घमंड नहीं है। और मैंने देखा है कि कई राजनेताओं को भी देखा है कि वाइट ड्रेस लगा के क्रेज बनाए रखते हैं, परंतु उनका जो पहनावा है वो भी एक नॉर्मल किसान की तरह ही है। और ये जो वेराइटी लगाई है, ये कौन सी वेराइटी है टमाटर की?
ये देसी सेगमेंट में ही है, अभिलाष है।
हाँ। अभिलाष है।
हाँ।
अच्छा अच्छा प्रोडक्शन इसका सही है सर्दियों के अंदर।
प्रोडक्शन सही है।
तो मोहन डागर जी बहुत ही टैलेंटेड किसान हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले कहा है। और फार्म के अंदर ये क्या क्या करते हैं, आगे वीडियो में बना रहे हैं।
जैसा कि मेरे किसान भाइयों, डागर साहब जो फ़ार्मिंग कर रहे हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहे हैं, मेरे को बहुत ही अच्छा इनका तरीका लगा फ़ार्मिंग करने का और अच्छी इनकम भी लेते हैं। और इनका संदेश एक ही है, आप पानी बचाओ, बूंद बूंद हर पानी की बूंद बचाओ आप, क्योंकि आने वाले समय के अंदर पानी की किल्लत को होने वाली है, पानी की शॉर्टेज होने वाली है और ऑर्गेनिक फार्मिंग के अंदर ही आप लोगों का भविष्य है। और ऐसे राजनेताओं का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा जो किसान का एक बेटा आज ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहा है और किसानों की समस्याओं को भी सुलझा रहा है। तो आगे के और भी पार्ट में डागर साहब के ले लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए, कृषि के अंदर इनका कौन कौन सा योगदान है, क्या इनकी सोच है और किसान भाइयों के लिए क्या क्या प्रयास ये कर रहे हैं। तो अगर वीडियो आप लोगों को मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और बगल में जो बेल घंटे उसको भी आप जरूर दबाएं, जिससे मेरे नए नए कृषि संबंधी वीडियो आप तक आसानी से पहुँचे। जय जवान जय किसान, वंदे मातरम।